Hello everybody, welcome to Magnet Brains. मैं हूं अनीशा, आपकी अपने इंग्लिश एडुकेटर, और आज मैं स्टार्ट करने वाली हूं class 11th की ग्रामर का जो आपका टॉपिक है that is rearrange jumbled sentences into paragraph. और आज कवर करने वाली हूं मैं इस टॉपिक की सारी सॉल्ड एक्सरसाइजेज हमारे आज के इस वीडियो में। मेरे इस वीडियो से प-, पहले ऑलरेडी मैं आपको एक वीडियो दे चुकी हूँ जिसमें इस पूरे टॉपिक का कॉन्सेप्ट एक्सप्लेनेशन है। मैंने बहुत डिटेल में कॉन्सेप्ट आपको एक्सप्लेन किया है कि जंबल सेंटेंसेस क्या होते हैं, उनको पैराग्राफ में कैसे अरेंज करते हैं एंड कौन से की इंडिकेटर्स या की वर्ड्स या इंडिकेटर्स होते हैं या कौन से नाउन्स एंड प्रोनाउंस होते हैं जिनको हमें देखना रहता है और जो हमारी हेल्प करते हैं सेंटेंसेस को रीअरेंज करके एक पैराग्राफ में कन्वर्ट करने के लिए। यस, तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो जल्दी से जाके देख के आइए ताकि मेरे इस वीडियो में सारी सॉल्ड एक्सरसाइजेज आप फटाफट मेरे साथ सॉल्व कर पाएँ। Okay, let's begin with our first question. Exam में क्वेश्चन किस तरीके से आएगा? Read the sentences given below, they are not in the correct sequential order. Write the sentences in a paragraph form, placing them in the correct order. कि आपके सामने यहाँ पर कुछ सेंटेंसेस गिवन रहेंगे इस तरीके से। ओके, यही वाले सेंटेंसेस की बात हो रही है कि आपको सारे सेंटेंसेस को पहले अच्छे से रीड करना है, पढ़ना है, और वो क्या है, वो they are not in the correct sequential order, यानी ये सेंटेंसेस सही सीक्वेंस में सही ऑर्डर में नहीं है। आपको क्या करना है, आपको इन सारे ही सेंटेंस को फिर से रीराइट करना है, यानी फिर से लिखना है, रीराइट करना है और किस में कन्वर्ट करके लिखना है, एक पैराग्राफ में। अभी तो यहाँ पर ये सारे sentences A B C D paragraph sentences में टूट के लिखे, लेकिन आपको इनको सही ऑर्डर यानी सही सीक्वेंस में अरेंज करना है, कॉन्सेप्ट लगा के, अपना दिमाग लगा के, लॉजिकल रीजनिंग करके, एंड इसको पैराग्राफ फॉर्म में आपको कन्वर्ट करना है, सही पैराग्राफ फॉर्म में एंड सही ऑर्डर एंड सही सीक्वेंस में होना चाहिए पैराग्राफ। ओके, तो फर्स्ट क्वेश्चन रीड करते हैं इसका। क्वेश्चन 1, चार पॉइंट है, A B C D read करते हैं। The eldest of the three sons would have become the king after his father. जो तीन बेटों में से जो एल्डेस्ट सबसे बड़ा था वो राजा बनता अपने फादर के बाद, यानी अपने फादर की डेथ के बाद। So he drove the three sons away. तो हुई ही किसी इंसान की बात हो रही है, उसने ड्रोव कर दिया, यानी भगा दिया तीनों बेटों को। किसके बेटों को? ऑब्वियसली राजा के बेटों की बात हो रही है यहाँ पे। There was once a king in India who died leaving behind three sons. तो देर एक हिंदुस्तान में एक राजा हुआ करता था जो तीन बेटों को छोड़कर उस, अब उसकी डेथ हो गई, पूरा राजपाट छोड़ के तीन बेटों को छोड़ के उसकी डेथ हो गई। But the captain of the king's army wanted the kingdom for himself. लेकिन जो राजा का जो आर्मी थी, जो राजा की जो प्रजा थी, उसकी आर्मी का जो कैप्टन था, जो मिनिस्टर था, उसको पूरा किंगडम यानी पूरा साम्राज्य, पूरा राजपाट खुद के लिए चाहिए था और ना कि वो देना चाहता था, वो बिल्कुल नहीं देना चाहता था राजा के तीन बेटों को। तो ये समझ में आ रहा है हमको कि क्या थीम है स्टोरी की। एक स्टोरी का समझ में आ गया कि स्टोरी क्या चल रही है। भाई शुरुआत ये थोड़ी होगी कि तीनों बेटे में से जो स-, सबसे बड़ा बेटा था वो राजा की डेथ के बाद राजा बनेगा।
ये थोड़ी हुई शुरुआत यहाँ से कहीं रही होगी कि कभी there was once a king हमें ये क्या है, ये एक तरीके का कीवर्ड है कि वंस अ किंग, यानी जब वंस वाला वर्ड आ जाता है या वंस अपॉन अ टाइम, तो ये हमारे हमें क्या इंडिकेट करता है कि सेंटेंस के स्टार्टिंग इंट्रोडक्टरी लाइन्स है ये। ओके, तो सबसे पहले यही बात रही होगी कि हिंदुस्तान में कभी इंडिया में एक किंग रहा होगा जो मर गया, जिसकी डेथ हो गई और पीछे क्या छोड़ गया, अपने तीनों बेटे। ठीक है, उसके बाद क्या बोला गया, the eldest of the three sons would have become the king after his father's death. भाई तीन बेटे छोड़ के गया, लेकिन जो तीनों बेटों में से जो सबसे बड़ा बेटा था वो क्या बनेगा भाई, वो बनेगा राजा अपने फादर की डेथ के बाद। यही लॉजिक होता है भाई, बड़ा बेटा राजा का राजा ही बनता है। ठीक है, लेकिन जो कैप्टन था किंग की आर्मी का, वो चाहता था कि पूरा किंगडम वो खुद के लिए फॉर हिमसेल्फ रखे, तो ये बन जाएगा point number three. So he drove the three sons away. तो ही यानी जो कैप्टन था राजा की आर्मी का, उसने क्या किया, उसने तीनों बेटों को ड्रोव कर दिया, यानी कि उनके साम्राज्य से भगा दिया। तो लास्ट पॉइंट आपका हो गया फोर। तो आपका क्या बनेगा, आपका जो सीक्वेंस बनेगा वो क्या बनेगा, सी, अम, देख लेते हैं एक बारी, C A D B, C A D B, ये बनेगा आपका सीक्वेंस। अब आपको फिर से सारे सेंटेंसेस इस तरीके से लिखने पड़ेंगे और सी ए डी बी आपका इस तरीके से आपको ऑर्डर पूरा बनाना पड़ेगा। तो there was once a king in the India who died leaving three sons. The eldest of the three sons would have become the king after his father, but the captain of the king's army wanted the kingdom for himself, so he drove the three sons away. तो इस ऑर्डर में आपने अरेंज किए सारे सेंटेंसेस को और आपने किस में कन्वर्ट करके लिखा, एक पैराग्राफ फॉर्म में, क्योंकि यही तो हमारा क्वेश्चन था कि सेंटेंसेस आपको उल्टे पुल्टे यानी जंबल करके दिए हुए हैं, आपको कन्वर्ट करना है उनको एक meaningful correct order correct sequence के एक पैराग्राफ में। तो आपको पैराग्राफ लिखना है, ना कि सेंटेंसेस। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है ही हैड मैनी ब्रदर्स। किसी ही की बात हो रही है, यहाँ पे कोई प्रोनाउन दिया हुआ है और मैंने क्लियरली बताया था भाई प्रोनाउन बाद में आता है, सबसे पहले तो नाउन आता है। ओके, तो किसी ही इंसान की बात हो रही है, किसी आदमी की बात हो रही है जिसके बहुत सारे भाई थे। ठीक है, आगे स्टोरी देखते हैं। When the old king died, there was fighting between the brothers for the throne. जब बूढ़ा राजा मर गया तो सारे ही भाइयों में लड़ाई होने लगी थ्रोन के लिए, यानी कि राजगद्दी के लिए, यस, सिंहासन के लिए। Ashoka was born in the ruling Maurya family of Magadh. तो जो अशोका, यहाँ पे किंग अशोक की बात हो रही है, हमें समझ में आ गया है कि वो रूलिंग, जो रूलिंग मौर्य फैमिली थी मगध में, वो वहीं पर ही पैदा हुए थे। Ashoka was able to defeat his brothers, और आखिरी में अशोका ने अपने बेटों, अपने भाइयों को डिफीट कर लिया था, यानी कि हरा दिया था। अब शुरुआत हो रही है यहाँ पे प्रोनाउन से, लेकिन जब मैंने आपको कॉन्सेप्ट वाला वीडियो में समझाया था आपको, तो बताया था कि सबसे पहले नाउन आता है और उसके बाद प्रोनाउन आता है। तो अशोका क्या हुआ, अशोका आपका हुआ एक नाउन, यानी सबसे पहले अशोका की बात होएगी, उसके बारे में कुछ इंट्रोडक्शन बताया जाएगा कि भाई अशोका कहाँ पैदा हुए थे, एक रूलिंग मौर्य फैमिली में हुए थे मगध की। ठीक है, तो ये बन जाएगा आपका सेंटेंस नंबर वन। ओके, फिर क्या बताया कि ही हैड मैनी ब्रदर्स, फिर बताया कि भाई उसके कई सारे भाई थे, किसके, अशोका के। तो यह लग गया आपका एक प्रोनाउन। ओके, ये क्या लग गया आपका एक प्रोनाउन, यस, तो ये नाउन, ये फिर बाद में इसके प्रोनाउन आएगा। When the old king died there was fighting between the brothers for the throne. जब ओल्ड किंग यानी जब अशोका के बूढ़े बाप जो कि राजा थे, जब उनकी डेथ हुई तो जो सारे भाई थे उनके बीच में लड़ाई होने लगी, झगड़ा होने लगा थ्रोन के लिए यानी सिंहासन के लिए। तो ये बन जाएगा आपका सेंटेंस नंबर थ्री। और आखिरी में Ashoka was able to defeat his brothers, और आखिरी में अशोका ने अपने सारे भाइयों को डिफीट कर दिया यानी हरा दिया और खुद राजा बन गए थे। तो ये हमें समझ में आ रहा है कि हमारा लास्ट सेंटेंस होगा। तो ऑर्डर क्या बना हमारा, ऑर्डर बनेगा सी ए बी डी। देखेंगे अगर आप ध्यान से तो सी ए बी डी ये ऑर्डर बनेगा। आपको इन सारे जंबल सेंटेंसेस को इस ऑर्डर में अरेंज करके इस तरीके से पैराग्राफ फॉर्म में लिखना है। ओके, वेरी इजी। इसी तरीके के आपके एग्जाम में भी क्वेश्चंस आएंगे। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। He is called so because he led India to freedom from British rule. The first cause that he took up was of an indigo farmer of Champaran, Bihar. Mahatma Gandhi is called the father of the nation. He started fighting for India's freedom after he returned from South Africa. तो ये सारे सेंटेंसेस पढ़ के एक चीज़ समझ में आ रही है कि ये पूरा जो, अ, पैराग्राफ है वो महात्मा गांधी के ऊपर है। तो अब यहाँ पर अगर हम हर जगह देखें तो ही एक प्रोनाउन लगा हुआ है महात्मा गांधी के लिए, यहाँ पर भी प्रोनाउन लगा हुआ है, यहाँ पर भी प्रोनाउन लगा हुआ है। तो ये ही क्या है, ये सारे प्रोनाउन्स हैं महात्मा गांधी के लिए। किस नाउन के लिए ये प्रोनाउन लगा हुआ है? महात्मा गांधी के लिए। यानी शुरुआत किससे होगी? महात्मा गांधी से होगी, और ये एक नाउन है तो नाउन्स हमेशा पहले आते हैं। तो Mahatma Gandhi is called the father of the nation, कि महात्मा गांधी को हम फादर ऑफ द नेशन कहते हैं, यानी राष्ट्रपिता कहते हैं या बापू कहते हैं। ओके, प्यार से बापू कहते हैं। तो ये हो जाएगा आपका सेंटेंस नंबर वन। फिर क्या हो गया, फिर अगर हम इसका अगर हम ऑर्डर देखें तो फिर क्या रहा होगा, he is called so because he led the, तो हम रीजन बताएंगे भाई, हम रीजन बताएंगे कि उनको हम क्यों बोलते हैं फादर ऑफ द नेशन, क्योंकि he led India to freedom from British rule, क्योंकि ब्रिटिश रूल से उन्होंने इंडिया को आज़ाद करवाया था। फिर उसके बाद हम देखेंगे कि उन्होंने जैसे ही साउथ अफ्रीका से अपने लॉ की डिग्री पूरी करके लौटे, उन्होंने इंडिया की फ्रीडम के लिए लड़ाई स्टार्ट कर दी थी। और जो पहला कॉज उन्होंने लिया था वो क्या था, वो ये था कि जो इंडिगो क्रॉप था उसकी कुछ इश्यूज हो गए थे ब्रिटिश के साथ, और चंपारण जगह जो कि बिहार में वहाँ के फार्मर्स के लिए, इंडिगो के जो फार्मर्स होते हैं उनके लिए उन्होंने ये पूरी लड़ाई ली थी और उनके लिए उन, और जीता भी था उन्होंने ब्रिटिशर्स से। तो ये चीज़ इन्होंने पहला कॉज उन्होंने लिया। अब आप बोलेंगे मैम यहाँ पर तो फर्स्ट लिखा और आपने कहा था कि टाइम सीक्वेंस की जब बात होगी तो फर्स्ट पहले आता है और यहाँ पे तो फर्स्ट जिस सेंटेंस में है वो लास्ट में आ गया। तो अगर हम आप ऑर्डर देखें और अपना लॉजिकल रीजनिंग करें, थोड़ा अगर अपना दिमाग भी दौड़ाएंगे तो हमें ये समझ में आ रहा है ना भाई, पहले तो महात्मा गांधी को फादर ऑफ द नेशन बोला, क्यों बोला हमने वो रीज़न बता दिया। फिर हमने बताया कि वो साउथ अफ्रीका से जब आए तो उन्होंने इंडिया के लिए क्या किया, फ्रीडम स्ट्रगल उन्होंने स्टार्ट कर दी थी, लड़ाई स्टार्ट कर दी थी और आते ही जो पहली चीज़ उन्होंने ली थी, जो पहला इशू उन्होंने सॉल्व करने के लिए अपने हाथ में लिया था, वो चंपारण के जो फार्मर्स थे, इंडिगो फार्मर्स थे, उनका इशू उन्होंने उठाया था और वो जीते भी थे ब्रिटिश रूलर से। उसके बाद कोई आगे सेंटेंसेस दिए कि, कि फिर क्या उन्होंने इशू उठाया या थर्डली फिर क्या उन्होंने इशू उठाया, कौन सा मूवमेंट उन्होंने स्टार्ट किया, ऐसा तो कुछ आगे दिया नहीं हुआ है। चार पॉइंट का एक पैराग्राफ यहाँ पे दिया हुआ है, तो जिसमें फर्स्ट वाला पॉइंट फोर्थ पॉइंट यानी लास्ट पॉइंट आ रहा है। तो टाइम सीक्वेंसिंग तो ध्यान में रखना ही रखना है, लेकिन साथ में लॉजिकल रीजनिंग, थोड़ा दिमाग भी आपको यूज़ करना है। तो ये हमारा ऑर्डर बना जो कि है सी ए डी बी। इस तरीके से ऑर्डर में आपको रखना है और सारे सेंटेंसेस को अरेंज करके एक प्रॉपर पैराग्राफ में आपको फॉर्म करना है। तो ये बन गया आपका एक पूरा प्रॉपर पैराग्राफ। तो इस तरीके से जम्बल्ड सेंटेंसेस को हम logical reasoning, keywords and indicators use करके हम अरेंज करते हैं एक प्रॉपर पैराग्राफ में। एंड आई होप ये सारी एक्सरसाइजेस आपको अच्छे से समझ में आ गई होंगी, क्वेश्चंस आपको समझ में आ गए होंगे, एक आइडिया लग गया होगा कि किस तरीके से एग्जाम में क्वेश्चंस आते हैं और कैसे आपको उन जम्बल्ड सेंटेंसेस को अरेंज करके एक पैराग्राफ में कन्वर्ट करना है। ओके, तब तक के लिए do not forget to like, subscribe and share our YouTube channel and bye bye and take care.